तेर नमस्कार मैं पवन्षरमा हूँ और ख़वर एक्सपर्ट देख रहे हैं आप ख़वर उत्राखंड से है उत्राखंड के नेनी ताल के कोटा बाग विकासखंड में पूर्मा हुए आन्दुलन में कारवाही नहोने पर 56 सतस्यों ने कोटा बाग विकासखंड में आज तालावंदी की हम आपको बता दें कि उत्तराखंड के नेनी ताल के जिले विकासखंड कोटा बाग में पूर्व हुए अंदोलन में सुनवाईन होने के कारण आज विकासकंड कोटा वाग में तालावंदी कर दी गई है जिसमें आज जेश्ट ब्लॉक प्रमुक ससी डंगवाल के नितरत में 25 शेत्री पंचाय सतस्यों ने विकासकंड कोटा वाग में तालावंदी की है सभी शेत्र पंचायतों का कहना है कि मनरेगा के विकासकारों में यहां अंदे की की जारी है कोई भी अधिकारी शेत्र पंचायतों की बात सुने को त्यार नहीं है जिस कारण आज सभी शेत्र पंचायतों ने मिलकर नारेवाजी की वह विकास खंड में तालावंदी कर दी जिसमें ब्लॉक प्रमोक सचिव डंगवाल का कहना था कि अगर हमारी आगे भी अंदे की गई तो हम प्रदेश इस्तर तक जाएंगे और अपना अंदोलन जारी रखेंगे और आगे सब्सक्राइब करेंगे सब्सक्राइबं माहिले को ब्लाव sc प्रफलत संब आगी मेन तो के शुनिे में ने अधिकार को आगक। ये मेडिया के जरिये में कहना चाहती हूं कि महिलाओं की भी सुनें, महिलाओं को भी आगे बढ़ाने की कुछिस करें, जिसे पूर्सों के साथ मिलके आगे को काम कर सके भी शेत्र का विकास करें. पर दैसे ने असवसंन दिया है कि कल अपने पत्तिनों को नुक्ते करके और एक कमेटे हमारे 16-17 दौरा नुक्ते की जाएगी और उस चर्चाओं पर उन विशों पर चर्चा की जाएगी जिन बढ़ने को बनुदिए करके यहां पर यह ने मिता है इस ब्लॉग करें. आगे भी अगर आपकी मागे नहीं माले गई तो आपका आगला गतन क्या रहें आगे भी हम इसको जिले इसतर पर ले जाएंगे इस लड़ाई को परदेश तर तक ले जाएंगे हम अपने और भी ब्लोग के अपने साज्यों के साथ उन्चे अनुगरा करेंगे कि आप इस का परदेगी को ले करके हमारी मां जो जाहिद मांग है इस मांग को ले करके अज़ाई करेंगे